दोस्तों तो आज डेट है 27 December 2021। जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं पीआईबी के वो सारे हम डिस्कस करने जा रहे हैं। आज का पहला आर्टिकल है, थोड़ा सा पैटर्न चेंज किया है, आप देखिएगा कैसा होता है। December 2021 तक कोल मिनिस्ट्री द्वारा कितने कोल माइंस के ऑक्शन कर दिए गए हैं, इंक्लूडिंग रिसेंट ऑक्शन। हाल ही में कोल मिनिस्ट्री ने दो और, दो और कोल माइन का ऑक्शन किया है। इस तरह से December 2021 तक टोटल कोल माइन का ऑक्शन कितना हो गया है, 30 कोल माइंस। ये देख लीजिए आप, कोल मिनिस्ट्री ने दो नए कोल माइंस का ऑक्शन कर दिया है। इस तरह से 30 माइंस का, 30 कोल माइंस का ऑक्शन हो गया है, जिसकी वजह से रेवेन्यू कितना जनरेट होगा, 8,158 करोड़। चलिए देख लेते हैं आर्टिकल क्या है। मिनिस्ट्री ऑफ कोल ने सेकेंड अटेम्प्ट में 11 और कोल माइन के लिए ऑक्शन दे दिया है। सितंबर 2021 से बिडिंग चल रहा था और 4 माइंस के लिए बिडिंग रिसीव की। इस तरह से ही 4 माइन में से 2 माइंस का ऑक्शन हो गया है, जो कि झारखंड और मध्य प्रदेश में है। तो अब तक टोटल थर्टी, थर्टी कोल माइंस का ऑक्शन हो चुका है, जिसमें से 23 फुली एक्सप्लोर्ड हैं और 7 पार्सली। आपको पता होगा कोरबा कोयले की बहुत बड़ी खदान है छत्तीसगढ़ में। कई बार यहाँ पे जाना हुआ, लेकिन कोयले के ब्लॉक के आसपास जो पॉल्यूशन होता है वो बहुत हाई लेवल पे होता है। इवन जो वाटर रिसोर्सेज होते हैं, ग्राउंड वाटर रिसोर्सेज, वो भी डैमेज हो जाते हैं और लोगों की लाइफ तो एक तरह से, अ, फेफड़े की बीमारियाँ वगैरह हो जाती हैं, तो बहुत दिक्कत वाला होता है। तो 30 कोल माइंस का गवर्नमेंट ने जो है ऑप्शन कर दिया टोटल। गवर्नमेंट कोशिश कर रही है जल्दी से जल्दी थर्मल इलेक्ट्रिसिटी से रिन्यूएबल इलेक्ट्रिसिटी की तरफ ट्रांसफ़र हुआ जाए, तो उसके बाद ही ये कोल माइन का ऑप्शन रुकेगा। अगर पीक रेटेड कैपेसिटी की बात करें, अभी तक ऑप्शन की गई तो वो हो गई है 63.17 M T per annum. देखिए अभी तक ऑक्शन की गई पीक कैपेसिटी 63 एम टी पर एनम से अधिक हो गई है। उसके अलावा इन 30 कोल माइंस के ऑक्शन के बाद जो हमारा टोटल रेवेन्यू जनरेट होगा वो 8000 से भी ऊपर करोड़ का होगा, 8000 करोड़ से भी ऊपर का होगा और एम्प्लॉयमेंट 85,000 लोगों के लिए एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। कोल की बात करें तो इन, इंडिया अपनी एनर्जी नीड्स के लिए 55% थर्मल एनर्जी पर डिपेंड करता है, जो कि कोल से आती है। इंडिया की per capita commercial energy consumption कितना है, 350 किलोग्राम ऑयल इक्विवेलेंट। कितना, 350 किलोग्राम ऑयल इक्विवेलेंट। इंडिया में टॉप 5 स्टेट कौन से हैं कोल प्रोडक्शन के? झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़। बाकी आप पढ़िएगा। कोयले को कार्बन के कं-, कार्बन कंटेंट के आधार पर डिवाइड किया गया है 3 कैटेगरीज में। एंथ्रेसाइट सबसे बेस्ट क्वालिटी होती है कोयले की, हाईएस्ट कैलोरीफिक वैल्यू होती है। अच्छा, कैलोरीफिक वैल्यू कैसे डिसाइड करते हैं? ऑक्टेन नंबर से, ऑक्टेन नंबर से याद रखिएगा। तो एंथ्रेसाइट बेस्ट क्वालिटी का कोयला हो गया, इसमें 80 से 95% तक क्या रहता है, कार्बन कंटेंट रहता है। ब्लू फ्लेम के साथ जलता है। तो आपने देखा होगा एलपीजी यूज़ किया है, एलपीजी में जब तक ब्लू फ्लेम रहती है तो कहा जाता है गैस सिलेंडर कंप्लीट है, क्योंकि उसमें इम्प्योरिटीज़ कम आती है। लेकिन जैसे येलो फ्लेम हो जाती है तो इम्प्योरिटीज़, क्योंकि बॉटम के आने लगती है ना गैस, तो इम्प्योरिटीज़ जो है अधिक आने लगती हैं, तो ब्लू फ्लेम के साथ जलता है एंथ्रेसाइट। बिटुमिनस की बात करें सिक्सटी टू एट्टी परसेंट तक कार्बन कंटेंट होता है, हल्का सा मॉइस्चर लेवल भी होता है। इंडिया में झारखंड, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, यहाँ पर बिटुमिनस पाया जाता है। एंथ्रेसाइट नहीं पाया जाता है एक तरह से, आप ये समझ लीजिए। जम्मू कश्मीर, क्योंकि एंथ्रेसाइट जम्मू कश्मीर के कुछ एरियाज़ में पाया जाता है, लेकिन इस मात्रा में नहीं पाया जाता। इवन हम लोग जो स्टील इंडस्ट्री है कोकिंग कोल का इंपोर्ट करते हैं, क्योंकि कोकिंग कोल इंडिया में नहीं पाया जाता है। तो इस तरह से इंडिया जो है कोल प्रोडक्शन में सेल्फ रिलायंस नहीं है। लिग्नाइट थर्ड क्वालिटी, मतलब तीसरे नंबर पे आता भी है और थर्ड क्वालिटी का कोल भी है। चालीस से पचास परसेंट तक कार्बन कंटेंट होता है, ब्राउन होता है कलर में। उसके अलावा एक और कैटेगरी है जो कि पीट के फॉर्म में होती है। ये वो सिचुएशन है जब कोयला बन रहा होता है, इसका मतलब क्या है, फर्स्ट स्टेज है ट्रांसफॉर्मेशन की, जब वुड से यानी लकड़ी से कोयला बन रहा होता है। इंडिया में कोल सेक्टर का नेशनलाइजेशन हुआ दो फेजेस में, पहली बार 1971 के दौरान, फिर 1973 के दौरान। और कोल ब्लॉक पूरी तरह से नेशनलाइज किए जा चुके हैं, लेकिन अब रेवेन्यू के मॉडल के आधार पर क्लोग को जो कोल ब्लॉक हैं आपकी, उनकी बिडिंग की जा रही है। ये देख लीजिए जून 2022 तक के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सोया मील पर, सोया मील पर क्या किया है, स्टॉक लिमिट लगा दी है। देखिए सोया मील सिर्फ इंसान नहीं पशु भी खाते हैं, जानवर भी खाते हैं। तो सोया मिल्क का जो डोमेस्टिक प्राइस है उसको कर्व करने के लिए यानी कूल डाउन करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सोया मील पर क्या स्टॉक लिमिट लगा ली है, तीस जून 2022 तक लगा दी है। जितना भी सोया से रिलेटेड प्रोडक्ट होगा वो 30 जून 2022 तक किसमें ला दिया गया है, इसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट 1955। अभी आगे हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। ये जो स्टॉक लिमिट लगाई गई है सोया मिल पर, इसमें कहा गया है प्लांट मिलर्स प्रोसेसर्स, ये 90 डेज ऑफ प्रोडक्शन से अधिक स्टॉक नहीं रख सकते। ये कैसे डिसाइड होता है, जितना इनपुट होता है पर डे का एवरेज मान लिया जाता है कि सपोज करिए आपको एक एक, एक के जी पर डे का इनपुट है तो 90 डेज में 90 के जी हो गया, आप इससे ऊपर नहीं रख सकते। लेकिन अगर गवर्नमेंट रजिस्टर्ड कंपनीज हैं तो वहाँ 160 मीट्रिक टन की स्टॉक लिमिट है। तो किस पे लग गया है, सोया मील पर स्टॉक लिमिट लग गई है कोविड को देखते हुए। और क्योंकि ओमिक्रॉन वेरिएंट हम लोग तो आम आदमी हैं, हमें इतना नहीं पता, लेकिन गवर्नमेंट अगर इतना स्ट्रिक्ट एक्शन ले रही तो कुछ गड़बड़ तो होगी ही। ये देखिए इसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट, इसमें सोया मील आ गया है। इसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट के सीरियल नंबर 9 में सोया मील को शामिल कर लिया गया है। इसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट 1955 में पास हुआ था। इस एक्ट में अगर कोई वस्तु शामिल हो जाती है तो उसकी ब्लैक मार्केटिंग ना के बराबर हो जाती है, यानी अनफेयर मार्केट प्रैक्टिसेस नहीं की जा सकती हैं। साथ ही साथ कंज्यूमर यानी उपभोक्ता के लिए उसकी अवेलेबिलिटी को बढ़ाया जाता है, इसीलिए आपका इसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट में लाया गया।
अगला क्वेश्चन है सुशासन दिवस, गुड गवर्नेंस डे। ये तो मतलब ऐसे ही ले लिया मैंने, बताता हूँ आपको। देखिए 23 दिसंबर को क्या था? फार्मर्स डे। क्या था? फार्मर्स डे था। 24 दिसंबर को क्या था? Consumer right day. 25 दिसंबर को क्या क्या हुआ? Good governance day. तो ये तीन डे हैं और तीनों इंपॉर्टेंट हैं, साथ में पढ़ रहे हैं। तो सुशासन देखिए आर्टिकल रिलेटेड है कंज्यूमर राइट डे से, तो मैंने सुशासन डे क्योंकि current affairs का क्वेश्चन था तो मैंने वो भी ले लिया। देखिए डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर ये 23 दिसंबर को नेशनल कंज्यूमर राइट डे मना रहा है। थीम क्या है? कंज्यूमर नो योर राइट्स, ये याद रखिएगा, कंज्यूमर नो योर राइट्स। तो जो हमारे पीयूष गोयल जी हैं उनके पास कई सारी मिनिस्ट्री हैं, जैसे ministry of consumer affairs, food and public distribution, textile and commerce industry. ये नाबार्ड फेज 2 में पूछा था इस बार, तो खैर कई बार हम लोग पढ़ चुके होते हैं तो याद रहता है, इतना कोई टेंशन की बात नहीं है। श्री पीयूष गोयल जी ने ई बुक रिलीज़ की, फिर नेशनल टेस्ट हाउस की मोबाइल वैन रिलीज़ की जो कि ड्रिंकिंग वाटर को टेस्ट करेंगी। ये सब हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं, बस इतना रखिए कि मोर वाइब्रेंट कंज्यूमर रिजीम के लिए 5 मेजर इनिशिएटिव लॉन्च किए गए हैं जो कि रूल बेस्ड हैं, जैसे direct selling rules, mediation rules, misleading advertisement guidelines, उसके अलावा पैकेज्ड कमोडिटीज़ रूल। तो इस तरह के 5 मेजर इनिशिएटिव्स लॉन्च किए गए हैं किसके द्वारा? पीयूष गोयल के लिए, ताकि कंज्यूमर के राइट और बेहतरी से इंश्योर किया जा सके। ई दाखिल पोर्टल आपको पता ही है, मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स का पोर्टल है, ऑनलाइन फाइलिंग कर सकते हैं आप कंप्लेन की, जागो ग्राहक जागो, ये तो आपको पता ही है। अभी तक 544 कंज्यूमर कमीशंस को ई फाइलिंग पोर्टल से जोड़ा जा चुका है पूरे देश में। हॉल मार्किंग मैंडेटरी कर दी गई है 256 डिस्ट्रिक्ट्स में। कितने? 256 डिस्ट्रिक्ट्स में 23 जून 2021 से हॉल मार्किंग जो है मैंडेटरी है। सारे ज्वेलर्स को रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, फिर हॉल मार्किंग करनी पड़ेगी। जारो, जागो ग्राहक जागो का सर्वेक्षण भी करवाया गया 4 अगस्त से 4 सितंबर के बीच में, जिसमें 93.71% कंज्यूमर ने जागो ग्राहक जागो के विषय में सुना है, जिसमें से 89.67 ये कहते हैं कि जागो ग्राहक जागो से कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर हुआ कंज्यूमर अवेयरनेस में। तो सोचिए अभी भी इंडिया में 7 लोग ऐसे हैं आउट ऑफ 100 जिन्होंने जागो ग्राहक जागो कैंपेन के विषय में नहीं सुना है। इसका मतलब वो दीन दुनिया से कटे, इवन एडवर्टीज़मेंट भी नहीं देखते होंगे वो टीवी पे। चलिए अगला आर्टिकल देखते हैं। आईएनएस सुदर्शिनी, इसको गल्फ कंट्रीज़ में डिप्लॉय कर दिया गया है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का आर्टिकल है। आईएनएस सुदर्शनी, ये है आईएनएस सुदर्शनी, गल्फ रीजन में इसको डिप्लॉय कर दिया गया है चाबहार पोर्ट के पास। देखिए शाहिद बहेश्ती पोर्ट, शाहिद बोहनार पोर्ट, बंदर अब्बास जिसको कहते हैं, इनार में है। तो बंदर अब्बास पोर्ट के पास, चाबहार पोर्ट के पास किसको? आईएनएस सिंधु दर, सॉरी सुदर्शनी को क्या कर दिया गया है?
डिप्लॉयमेंट इसका कर दिया गया है। ये है आईएनएस सुदर्शनी। आईएनएस सुदर्शनी के अलावा एक और आईएनएस, आईएनएस खुकरी भी चर्चा में है। ये पहली बार बिल्ड किया इंडिया का कॉर्वेट है, हाल ही में डीकमीशन हो गया बत्तीस वर्षों बाद। तो आईएनएस खुकरी को बत्तीस सालों बाद, बत्तीस वर्षों बाद क्या कर दिया गया है, डीकमीशन कर दिया गया है इसकी सर्विस से। विशाखापट्टनम में इसकी डीकमीशन सेरेमनी जो है ऑर्गेनाइज की गई। आईएनएस खुकरी को 23 अगस्त उन्नीस सौ नवासी को इंडियन नेवी में शामिल किया गया था और लगभग साढ़े छः लाख नॉटिकल माइल ये ट्रैवल कर चुका है। देखिए तीस बार पूरी पृथ्वी के चक्कर लगा चुका है, जो कि लगभग तीन गुना डिस्टेंस होती है अर्थ और मून, यानी तीन लाख चौरासी हज़ार किलोमीटर गुणे तीन, ये हो गई, ये अर्थ से मून की डिस्टेंस है, तो इंटू थ्री कर दो तो इतना आईएनएस खुकरी जो है ट्रैवल कर चुका है। खास बात क्या है, आईएनएस सिंधु सुदर्शनी और आईएनएस खुकरी दोनों मंझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड में बने थे। अगला आर्टिकल है Mahua, ministry of housing and urban affairs. इन्होंने अर्बन इंडिया को गार, गार्बेज फ्री यानी कचरे से मुक्त बनाने के लिए रोड मैप लॉन्च किया है। रोड मैप क्या है, एक्चुअली एक टूल किट है, देख लीजिए। गुड गवर्नेंस डे यानी 25 दिसंबर के मौके पर ministry of housing and urban affairs ने क्या किया, garbage free cities tool kit 2022 को लॉन्च कर दिया। इसमें वेस्ट मैनेजमेंट के लिए इम्पॉर्टेंट गवर्नेंस टूल है कि वेस्ट मैनेजमेंट कैसे किया जा सकना चाहिए। फर्स्ट अक्टूबर 2021 यानी एक अक्टूबर 2021 को हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने इंडिया को गार्बेज फ्री बनाने के लिए स्वच्छ भारत मिशन अर्बन 2.0 लॉन्च कर दिया। देखिए स्वच्छ भारत मिशन पहला वाला 2014 में लॉन्च किया था, सेकेंड फेज 2021 में प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने लॉन्च कर दिया 2.0 गार्बेज फ्री सिटीज़ को बनाने के लिए। इंडिया बिना गार्बेज फ्री सिटीज़ के तो बन नहीं सकता। अब ये जो टूल किट है इसमें रेटिंग दे सकते हैं आप, कई सारे टूल्स दिए हैं कि अगर ये ये पैरामीटर कंप्लीट करते हैं तो आप उस सिटी को रेटिंग दे दीजिए। तो ये जो स्वच्छ भारत मिशन 2.0 है, इसका ध्येय क्या है, ऑब्जेक्टिव ये है कि जितनी भी अर्बन लोकल बॉडीज़ हों उनको कम से कम थ्री स्टार गार्बेज फ्री बनाया जाए as per star rating protocol. ये जो आपका स्टार रेटिंग प्रोटोकॉल है इसीलिए गार्बेज फ्री टूल किट 2022 लॉन्च की गई है। गार्बेज फ्री सिटीज़ की बात करें तो लगभग 50% अर्बन लोकल बॉडीज़ को इसमें कवर किया जा चुका है, मतलब पार्टिसिपेट किया उन्होंने, जिसमें से 299 सिटीज़ का सर्टिफिकेशन किया गया है। तो 299 अर्बन लोकल बॉडीज़ का सर्टिफिकेशन किया गया है। इंपॉर्टेंट ये है सिर्फ 9 अर्बन लोकल बॉडीज़ ऐसी हैं जिनको 5 स्टार रेटिंग मिली है, और अर्बन लोकल बॉडीज़ में मतलब इंदौर जैसी होगी ही, इंदौर अर्बन लोकल बॉडी जिसको क्या 5 स्टार रेटिंग मिली होगी। तो गार्बेज फ्री टूल किट के द्वारा इतनी सारी अर्बन लोकल बॉडीज़ का एनालिसिस किया गया, सिर्फ 9 को 5 स्टार रेटिंग मिली है। उसके बाद यहाँ आप देख लीजिए 143 सिटीज़ को 3 स्टार रेटिंग मिली है। 5 स्टार मतलब भैया कचरा दिखता ही नहीं होगा। उसके अलावा ये जो टूल किट है, इसमें पहले जो 25 कंपोनेंट्स इंडिकेटर्स थे उनको अब 24 कर दिया गया है। और याद रखिएगा, एक स्टार प्रदान करने के लिए 16 इंडिकेटर्स अगर आप मैंडेटरी कंप्लीट कर रहे हैं तो एक स्टार आपको दिया जा सकता है। 3 स्टार के लिए भी सेम प्रोसेस है। उसके अलावा 8 इंडिकेटर्स एस्पिरेशनल्स के लिए हैं और 5 स्टार 7 स्टार एस्पिरेंट्स के लिए अलग से होंगे। जो रिवाइज्ड प्रोटोकॉल है स्वच्छ भारत मिशन अर्बन 2.0, इसमें door to door waste collection को मैक्सिमम वेटेज दिया गया है 50%, यानी घर घर जाकर जो कचरा इकट्ठा करते हैं उसको मैक्सिमम वेटेज दिया गया है। गार्बेज फ्री सिटी की बात करें तो जो हमारा स्वच्छ भारत मिशन अर्बन 2.0 है ये 100% वेस्ट प्रोसेसिंग पर फोकस करता है, यानी सिर्फ कचरा इकट्ठा मत करो आप, कचरे से कंचन भी बनाओ। तो आपने देखा होगा अमित शाह जी ने नई दिल्ली में क्या इनॉग्रेट किया है, कचरे से कंचन, क्या विशाल भारत पार्क, कुछ ऐसे ही है ना उसका नाम। स्वच्छ भारत मिशन 2014 में लॉन्च किया गया, अक्टूबर 2014 में प्राइम मिनिस्टर मोदी जी द्वारा। इसके दो सेगमेंट हैं, स्वच्छ भारत मिशन रूरल यानी ग्रामीण इलाकों के लिए जो कि जल शक्ति मिनिस्ट्री के तहत आता है, और स्वच्छ भारत मिशन अर्बन जिसको मैं पढ़ा रहा हूँ वो ministry of housing and urban affairs का इनिशिएटिव है। अगला आर्टिकल देखते हैं, न्यूज़ ऑन एयर। देखिए न्यूज़ ऑन एयर जो मोबाइल ऐप है उसकी लाइव स्ट्रीमिंग की इंडिया में रैंकिंग जारी की जाती है हर साल, तो इस बार भी जारी की गई है। बस छोटा सा आर्टिकल देख लीजिए, news on air mobile app आप देखिएगा गूगल प्ले स्टोर पे अवेलेबल होगा। इसमें बताया गया है कि जो लोग हैं मोबाइल के द्वारा कितना लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं न्यूज़ ऑन एयर का, तो दिखाया गया है जो एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट है वो टॉप 10 में शामिल हो गया है, जयपुर को रिप्लेस कर दिया है। न्यूज़ ऑन एयर को ऑनलाइन स्ट्रीमिंग की बात करें तो पुणे ने टॉप किया है, यानी news on air mobile app सबसे ज़्यादा पुणे में यूज़ किया जाता है, सेकंड नंबर पे बेंगलुरु आता है। ये टॉप 2 सिटीज़ याद रखिएगा। अब बात की जाए कि news on air mobile app पे जो चैनल अवेलेबल होते हैं उसमें सबसे ज़्यादा देखा क्या जाता है, तो सबसे ज़्यादा देखा जाता है विविध भारती को। अगर चेन्नई और एर्नाकुलम को छोड़ दें तो विविध भारती को सबसे ज़्यादा देखा जाता है। लेकिन ए I R Malayalam ये जो है 10वें प्लेस से तीसरे प्लेस पर आ गया है, तो इसने इंप्रूवमेंट बहुत अच्छी की है ए I R Malayalam ने। तो पुणे और बेंगलुरु ने टॉप किया है न्यूज़ ऑन एयर को देखने में, और बेस्ट चैनल कौन सा है, Vividh Bharati. Good governance index 2021 किसने रिलीज़ किया है? जो हमारे home minister minister of cooperation Amit Shah ji हैं, उन्होंने 25 दिसंबर 2021 को रिलीज़ कर दिया है। 20 राज्यों ने अपनी रैंकिंग को इम्प्रूव किया है गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2021 में। गुजरात टॉप कर रहा है गुड गवर्नेंस इंडेक्स में, एट फिफ्टी एट इंडिकेटर्स में टॉप कर रहा है। सेकंड नंबर पे महाराष्ट्र आता है, थर्ड नंबर पे गोवा। उत्तर प्रदेश में इंप्रूवमेंट हुआ है गुड गवर्नेंस इंडेक्स में 2019 से 2020 के दौरान। जम्मू कश्मीर में भी इंप्रूवमेंट हुआ है, जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, उत्तर प्रदेश ना ही जम्मू कश्मीर। ये देख लीजिए अमित शाह, इन्होंने गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2021 रिलीज़ कर दिया है, जिसको department of administrative reform and public grievances द्वारा प्रिपेयर किया जाता है। तो आपसे ये पूछ सकते हैं गुड गवर्नेंस इंडेक्स कौन प्रिपेयर करता है? Department of administrative reform and public grievances. Good governance index कब रिलीज़ किया जाता है? 25 दिसंबर को, गुड गवर्नेंस डे वाले दिन। अमित शाह जी ने रिलीज़ किया है नई दिल्ली विज्ञान भवन में। याद रखिए 2021 का जो गुड गवर्नेंस इंडेक्स है, इसमें 10 सेक्टर को क्या किया गया है, शामिल किया गया है 58 इंडिकेटर्स के साथ। गुजरात टॉप पे है, महाराष्ट्र सेकंड पे और गोवा थर्ड पे। तो 10 सेक्टर्स में अगर बात की जाए तो गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा ये टॉप थ्री हैं। गुड गवर्नेंस इंडेक्स गुजरात ने दिखाया है कि 53%, ये तो छोड़िए, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी ये देख लीजिए, इन्होंने बताया गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2021 में 20 राज्यों ने अपनी रैंकिंग इंप्रूव की है। ये है गुड गवर्नेंस इंडेक्स में जो 10 सेक्टर्स हैं वो कवर किए गए हैं। ये देख लीजिए, agriculture, commerce and industry, human resource, public health, public infrastructure, economic governance, social welfare development, judiciary and environment, citizen centric. अब एग्जाम में पूछ लेते हैं जो गुड गवर्नेंस इंडेक्स 10 सेक्टर्स हैं, उन 10 सेक्टर्स में किसको शामिल नहीं किया गया। अब देखिए इसमें कहीं एजुकेशन दिख रहा है आपको? नहीं दिख रहा है अलग से। ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट दिख रहा है, ठीक है। तो एजुकेशन नहीं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी कहीं, कहीं नहीं दी गई है, यहाँ पे देख लीजिएगा आप, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप याद रखिएगा। कंपोजिट बात करें, गुजरात ने टॉप किया है, मध्य प्रदेश ने सेकंड, सॉरी ग्रुप में, ग्रुप बी में मध्य प्रदेश आया है और ग्रुप सी में यानी जो हिली एरियाज हैं उसमें हिमाचल प्रदेश ने टॉप किया है, यूटीज़ में दिल्ली ने टॉप किया है। तो ग्रुप वाइज जो है आप याद रखिएगा गुड गवर्नेंस इंडेक्स में, क्योंकि आपसे पूछ सकते हैं। गुजरात टॉप पे है लार्ज स्टेट की कैटेगरी में, उसके बाद ग्रुप बी में मध्य प्रदेश आया है जो एस्पिरेशनल्स की बात करें अगर, और हिली एरियाज़ में हिमाचल प्रदेश और यूटीज़ में दिल्ली। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो के लिए take care, good bye and जय हिंद।